Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। तो कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे। मैंने आपके लिए कुछ रिकॉर्डिंग video अपलोड करना स्टार्ट किया है, जैसे कि पहला video बेल की वैरायटी की ट्रिक का था, जो आपको नीचे मिल ही जाएगा। कुछ बच्चे गलतियां करते हैं, 5 मिस्टेक करके मैंने video अपलोड किया था, वो भी आपने देखा होगा। और आज ये video है कॉन्सेप्चुअल video. ऐसे बहुत से सीरीज़ मैं आपके लिए लाऊंगा, मतलब एक सीरीज़ एक लंबी बनाऊंगा जिसमें ऐसे बहुत से वीडियोज़ लाऊंगा जिनमें मैं आपको कुछ चीज़ों के कॉन्सेप्ट बहुत क्रिस्टल क्लियर करूँगा। ये video अगर आप हॉर्टिकल्चर पढ़ रहे हैं या कोई भी अगर एग्रीकल्चर किसी एक सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, उनमें आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए होते हैं। जैसे आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो बात करने वाला हूँ papain के बारे में। अब papain आपके जब भी आप papain पढ़ते होगे, आप एक या दो तीन क्वेश्चन नॉर्मल पढ़ लेते हो कि हाँ papain सबसे अधिक किस वैरायटी में निकलती है, papain किससे निकलती है और papain का काम क्या होता है। बस एक दो तीन क्वेश्चन आप पढ़ते हो। पर papain का मतलब क्या होता है, कैसे निकलती है ये, तो पूरा विवरण जो है इसमें करेंगे। ये video जो है जो बच्चे सिविल की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाले हैं। यानी कि यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो एग्रीकल्चर से, और साथ ही साथ अगर आप जीआरएफ की तैयारी कर रहे हो तो ये video बहुत आपके लिए अच्छे होंगे। इनके अलावा अगर आप हॉर्टिकल्चर में इंटरेस्ट रखते हो और एग्रीकल्चर को सीखना चाहते हो, रटना नहीं चाहते हो, तो ये video आप सभी के लिए बहुत अच्छे होने वाले हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, पूरी papain के बारे में चर्चा आज करेंगे। शुरू करते हैं। और हाँ, आपको अगर ऐसे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो कमेंट में जरूर बताया करना, अच्छे तरीके से बताया करना कि और किस पर नया video लाएं, कमेंट पे बताना। हम उस पर हर एक क्रॉप पर या हर एक आपकी कोई भी, आपको कोई भी डाउट होगा एग्रीकल्चर में, उस सब पर video जरूर बनाएंगे, ठीक है। तो आप कमेंट में जरूर लिखना। ओके बच्चों, चलिए शुरुआत करते हैं। अब देखो papain का मतलब क्या होता है। भाई papain की अगर हम बात करेंगे तो हम लोग क्या करते हैं, आपने पपे, पपीता तो देखा होगा, जब पपीता को देखते हो तो आपने आप एक, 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 एक अजीब सा स्ट्रक्चर देखा होगा ये, ठीक है। ये क्या है फिर देखो बेटा, जब भी आप पपीता देखते हो तो लगभग हमारा 90 दिन का पपीता होता है, 70 से 90 दिन के बीच का, ठीक है। अच्छा, मैं बहुत डिटेल में बताऊंगा, सब पीपीटी में लिखा हुआ है, तो टेंशन मत लेना, सब कुछ मिल जाएगा। तो लगभग 70 से 90 दिन का पपीता होता है, उनमें हम क्या करते हैं, ब्लेड से, ब्लेड नहीं होता, ठीक है, धारीदार ब्लेड, तो ब्लेड से क्या करते हैं, कई कट लगा देते हैं, ठीक। जब ब्लेड से कई कट लगा देंगे और नीचे क्या करते हैं, कोई ऐसी स्ट्रक्चर को रख, रख देते हैं जिससे में ये दूध, इसका जो मिल्क है, लेटेक्स एक तरीके का, वो गिरता रहता है, ठीक है। और जब पूरा स्ट्रक्चर गिरता है, एक देखो जब पपीता फिर पपे निकलता है कुछ ऐसा दिखता है, आपको दिख भी रहा होगा। तो इसे हम क्या बोलते हैं, जब वो लेटेक्स गिरता है उस लेटेक्स को आर्टिफिशियल टेम्परेचर देके हम क्या करते हैं, सुखा लेते हैं, ठीक। और सूखने के बाद उसे हम क्या बोल देते हैं, उसे हम लोग papain बोल देते हैं, ठीक। तो papain का मतलब क्या होता है, dried milky latex oozing from the immature fruit when when laced with the sharp blade. जब इसे शार्प ब्लेड से हल्का सा कट करते हैं। लेटेक्स ऑब्टेन्ड किससे, फोर मैच्योर फ्रूट, ठीक है, latex from the four mature fruit 70 से 90 days from the fruit set. आप ऐसा समझिए कि लेटेक्स जो होता है, ये हमारे जो papain का मिल्क होता है, वो जो मैच्योर फ्रूट होते हैं उनसे ऑब्टेन किया जाता है, लगभग 70 से 90 दिन के पुराने होते हैं, ठीक है। papain क्या होता है, तो वो उस लेटेक्स को जब हम सुखा लेते हैं पाउडर बन जाता है, ठीक। जैसे कि आप ये देख रहे हो, ये क्या ये पाउडर है, तो इस पाउडर को हम क्या बोल देते हैं, इस पाउडर को ही हम लोग papain बोल देते हैं, ठीक। बहुत सिंपल सिंपल बातें हैं। अच्छा, आगे अगर हम बढ़ते हैं तो हम लोग देखते हैं कि फर्जी इसमें कुछ और पॉइंट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, बिल्कुल बन सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेंगे। लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कि क्या इनका यूज होता है, कैसे बियर में इसका प्रयोग होता है, वो सब बताएंगे आपको, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर मैं आगे देखूंगा तो जो papain होता है इसके अंदर अप्रॉक्स छः से दस परसेंट तक मॉइस्चर लास्ट तक कंटेन रहता है, ठीक। और लगभग वन बाई सिक्स जो पार्ट है ड्राइड पाउडर इज papain, जितना स्ट्रक्चर हमारा तैयार होता है, पूरा जो मिल्क का स्ट्रक्चर तैयार होता है, लगभग उसका वन बाई सिक्स करके पूरा papain में तब्दील हो पाता है, ठीक है, ठीक बात है सर। आगे अगर देखेंगे तो papain के अंदर सबसे एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड होता है जिसे हम प्रोटीन बोल देते हैं, ठीक है। देखो papain क्या है, एक प्रोटोलिटिक कंपाउंड होता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला कंपाउंड होता है। तो इसके अंदर प्रोटीन का कंटेंट बहुत अधिक मात्रा में होता है। लगभग कितना होता है बेटा, लगभग 72.3% या 72.2% के आसपास क्या होता है, इसके अंदर प्रोटीन कंटेंट होता है। और ये प्रोटीन कंटेंट मैक्सिमम पाया जाता है जब पपीता 90 दिन के आसपास का होता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। अगर आप papain को आ, बहुत अच्छे तरीके से ऑब्टेन करना चाहते हो तो एक महीना होता है, ठीक है, महीना में लिखा भी होगा यहाँ कहीं, हाँ ये लिखा है, अक्टूबर के मंथ में अगर आप papain प्राप्त कर रहे हो तो सबसे ज़्यादा papain जो होती है वो अक्टूबर के मंथ में प्राप्त होती है, ठीक है। Papain highest in long fruit type and in the month of October. तो ये भी पता होना चाहिए कि कौन किस प्रकार के फ्रूट में papain ज़्यादा निकलती है। दो पपीता आपने देखोगे दो प्रकार के होते हैं, एक ऐसे लंबा पपीता होता है, ठीक है, और एक हमारा क्या होता है एकदम पूरा गोल सा होता है। तो जो लंबे पपीता होते हैं, लॉन्ग टाइप फ्रूट होते हैं, उनके अंदर papain ज़्यादा निकलती है और प्लस अक्टूबर के महीने में हम लोग papain अधिक मात्रा में प्राप्त करते हैं। ओके, अच्छा एक और बात है जो कि आपको पता होनी चाहिए, जैसे जब भी हम लोग papain की यील्ड लेते हैं तो इसमें कई वैसे चीज़ें काम आती हैं, बहुत से वेरिएशंस काम आते हैं, ठीक है, बहुत से पैरामीटर्स काम आते हैं, उन सभी पैरामीटर्स को काम में लाद के ही हम लोग पूरी papain अच्छे तरीके से यील्ड प्राप्त कर पाते हैं। अब वो पैरामीटर्स कौन कौन से होते हैं, कितनी यील्ड होती है, उन सब पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। अगर मैं हल्की यील्ड की बात करता हूं तो एनुअल यील्ड जो होती है लगभग 200 से 300 ग्राम निकलती है एक ट्री से, मतलब एक अगर ट्री की बात करूंगा तो लगभग 200 से 300 ग्राम के आसपास निकलती है। मैक्सिमम अगर देख लीजिए साढ़े चार सौ ग्राम के आसपास papain निकलती है, यानी आधा किलो आप मान सकते हो, इससे भी ज़्यादा मान लोगे तो आधा किलो papain जो है एक ट्री से आराम से निकल आती है, ठीक है। अगर ओवरऑल बात करते हैं तो लगभग जो है एक साल में ढाई सौ से तीन सौ किलो, ठीक है, यानी दो कुंटल पचास किलो से तीन कुंटल पचास किलो तक, तो ढाई सौ से साढ़े तीन सौ किलो तक papain जो है ये हमारे पूरे पर हेक्टेयर में निकलती है। बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। अब किसमें ज़्यादा निकलती है वो सब बताएंगे, don't worry. अभी आप एक बेसिक स्ट्रक्चर ले लो। अगर मैं एक फ्रूट की बात करता हूँ, भाई अभी आपने एक ट्री की बात कर ली थी, अब मैं अगर एक फ्रूट की बात करता हूं तो एक फ्रूट से अप्रॉक्स पाँच से आठ ग्राम papain प्राप्त होती है। कितनी बेटा? फाइव टू एट ग्राम papain जो होती है एक फ्रूट से प्राप्त हो जाती है, ठीक। तो अगर ओवरऑल बात करेंगे 200 से 300 ग्राम ट्री एक ट्री से प्राप्त होती है, साढ़े चार सौ ग्राम तक मैक्सिमम प्राप्त हो सकती है। ढाई सौ से साढ़े तीन सौ किलो जो है पर ईयर प्राप्त होती है पर हेक्टेयर में, और एक ट्री से वो एक मतलब फ्रूट से पर्टिकुलर एक पपीता से पाँच से आठ ग्राम तक papain हमें प्राप्त होती है, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, बहुत समराइज फॉर्म में बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं जाएगी, पर हाँ फैक्ट आपको सब कवर हो जाएंगे, don't worry. आगे देखो, थोड़ा सा अगर आगे बढ़ते हैं तो हम लोग देखते हैं कि papain की यील्ड कैसे प्रभावित होती है।
तो इसके लिए कई पैरामीटर्स होते हैं। पहला तो यही है कि सीजन कैसी होनी चाहिए, भाई सीजन भी मेजर रोल प्ले करती है अच्छी पपेन की यील्ड में। दूसरा होता है कि फ्रूट का साइज कैसा है, भाई फ्रूट का साइज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और तीसरा है कि भैया फ्रूट जो है उसका आकार कैसा है, ठीक है, समझ सकते हो, एक फ्रूट की मैच्योरिटी कितनी है, ठीक है, साइज तो हो गया, कितना फ्रूट मैच्योर है। और चौथा सबसे इंपॉर्टेंट है वो होती है वैरायटी, कौन सी वैरायटी लगा रहे हो भाई। अगर आप सी ओ फाइव लगा रहे हो बहुत अधिक देगा, ठीक है। अगर आप मान लीजिए पूसा मजेस्टिक लगा रहे हो बहुत, और उस, वो उसके हिसाब से पपेन यील्ड देगा, और नॉर्मल कोई लगा रहे हो पपेन उसके हिसाब से होगी। तो वैरायटी भी एक मेजर रोल प्ले करती है पपेन के प्रोडक्शन में, ठीक। तो सबसे पहली बात करेंगे सीजन की। अगर मैं सीजन की बात करता हूँ तो टेम्परेचर अगर दस डिग्री सेल्सियस से कम है तो लेटेक्स अब लो टेम्परेचर, ठीक है, अगर भाई साहब दस डिग्री सेल्सियस से कम होगा, ठीक है, तो जो लेटेक्स का फ्लो है वो काफ़ी कम होगा, ठीक। एक और मैं यहाँ पर बता देता हूँ, सीजन की बात हो रही है तो मैं दिन की बात भी कर लेता हूँ। दिन में देखो बेटा सीजन की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर एक और पॉइंट मैं आपको मेंशन कर देता हूँ कि पपेन से अगर आपसे पूछता किस टाइम में सबसे अधिक निकालनी चाहिए या सबसे अधिक निकलती है या कौन सा टाइम पपेन के लिए बहुत सुटेबल होता है, तो मंथ तो आप लोग पढ़ते ही हो, लिख लेना मॉर्निंग टाइम, ठीक है भाई मंथ तो आपने पढ़ा होगा, लेकिन अगर दिन में बात करेंगे तो मॉर्निंग टाइम, सुबह के समय पपेन की यील्ड सबसे अच्छी होती है, क्योंकि आप जानते हो वाटर का फ्लो मेंटेन रहता है, ठीक है, वाटर का फ्लो मेंटेन होगा तो लेटेक्स तेजी से सिक्रीट होगा। तो पपेन की यील्ड के लिए आप जो कट लगा रहे हो वो मॉर्निंग टाइम पे लगाने हैं, जिससे कि पपेन की यील्ड अच्छी खासी आपकी प्राप्त हो जाएगी। सबसे अच्छा टाइम क्या होता है, मॉर्निंग टाइम होता है। आगे देखिए, फ्लक्चुएट होती है मई से अक्टूबर के बीच बीच में, और लोएस्ट यील्ड इन सितंबर, सितंबर में सबसे कम यील्ड होती है, ठीक है। और सितंबर के बाद जो महीना आता है अक्टूबर का, उसमें जो है यील्ड इसकी सबसे ज़्यादा देखी जाती है। तो फ्लक्चुएट है मई से अक्टूबर तक फ्लक्चुएट है, सिंपल सी बात है, ऊपर नीचे होती रहती है। सबसे अच्छा महीना क्या है, अक्टूबर है, और उससे पिछला वाला महीना क्या है, सितंबर, इसमें सबसे कम होती है। तो अक्टूबर के महीने में ही पपेन सबसे अधिक निकालेंगे, ठीक है। फ्रूट के साइज की अगर बात करूंगा तो देखो positive correlation between girth and आपके किसके लेंथ की, तो उसकी चौड़ाई और लंबाई कितनी है इस पर भी पॉजिटिव कोरिलेशन होता है। यानी कि अगर बहुत ज़्यादा लंबा, बहुत लंबा हो गया मान लीजिए, पतला सा सुखटा सा नालायक, ठीक है, तो उनमें भी पपेन कम निकलेगा। तो चौड़ाई के हिसाब से लंबाई होनी चाहिए पपेन की, आराम से अच्छा खासा प्रोडक्शन होगा। इनके अलावा हम लोग देखेंगे तो फ्रूट के मेजरिंग जो है लगभग लगभग यहाँ पर डिपेंड किया गया है बारह सौ पचपन से पंद्रह सौ चवालीस स्क्वायर सेंटीमीटर तक अगर उसकी हाई है तो पपेन बहुत हाईएस्ट पपेन यील्ड करेगी, ठीक। तो अगर उसका साइज बारह सौ पचपन से पंद्रह सौ चवालीस स्क्वायर सेंटीमीटर तक अगर है, ठीक है, तब भी वो बहुत बेहतरीन तरीके से पपेन की यील्ड करेगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। हाँ, ये ओवरऑल साइज है उसका, ठीक है, फ्रूट का, प्लांट का। फ्रूट मैच्योरिटी की अगर बात करेंगे तो अनराइप एंड फुल्ली ग्रोन, यानी कि लगभग थ्री मंथ पुराना फ्रूट, लगभग तीन महीने पुराना फ्रूट जो है हम लोग टैपिंग के लिए यूज करते हैं। टैपिंग क्या होता है, जैसे आपने रबड़ में टेपिंग सुनी होगी, तो जो पपेन में हम लोग क्या करते हैं, ऐसे कट लगाते हैं उसे हम टेपिंग बोल देते हैं, ठीक। तो लगभग तीन महीने पुराना फ्रूट हम लोग लेते हैं पपेन के लिए, ठीक। बहुत समराइज फॉर्म में है तो आराम से बैठ के जानकारी को नोट कर लेना, पीडीएफ की वगैरह भी आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करेंगे लास्ट तक हम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
आगे अगर देखेंगे तो हम यहाँ पर वैरायटीज पर बात कर लेते हैं, भाई कौन कौन सी वैरायटी सुटेबल होती है। और साथ साथ एक और पॉइंट है कि जब पपेन के लिए मेनली प्रोडक्शन करते हैं तो डिस्टेंस कितनी रखते हैं, बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं डिस्टेंस की बात करता हूँ तो अगर देखो वैसे नॉर्मल डिस्टेंस आपने 1.8 इंटू 1.8 सुनी होगी पपीता में, पूसा नन्ना में आपने 1.25 इंटू 1.25 सुनी होगी। लेकिन अगर आप पपेन की यील्ड कर रहे हो, ठीक है, मैक्सिमम आप पपेन को ही प्रोडक्शन करना है, तो आप इसमें कितना रखोगे, इसमें 1.6 इंटू 1.6 मीटर स्क्वायर रखोगे, ठीक है। यानी अगर पपेन की यील्ड करनी है तो पपेन के कल्टीवेशन मैक्सिमम कितने डिस्टेंस में होता है, 1.6 इंटू 1.6 मीटर स्क्वायर पे होता है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान, ध्यान रखना। वैरायटी की बात करेंगे तो सी ओ फाइव जो होती है हाईएस्ट पपेन यील्डिंग होती है। इनके अलावा कुछ वैरायटी है जो आप नहीं जानते हो, जैसे कि आपकी रेड पनामा। तो रेड पनामा जो है लगभग 21 किलो ड्राई पपेन प्रति हेक्टेयर प्रोड्यूस करती है, लगभग 21 केजी ड्राई पपेन। तो 21 किलो जो है लगभग ड्राई पपेन एक पर्टिकुलर फ्रूट हमारा क्रिएट कर देता है, किसमें, रेड पनामा में, ठीक है। आगे देखिए, red flesh and Philippine selection yield high as six gram papain, लगभग 6 ग्राम पपेन जो है आपके एक फ्रूट से प्राप्त हो जाती है, किसमें, रेड फ्लैश में। ओवरऑल बात करेंगे तो हमारी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं, पर सी ओ फाइव मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम में काफ़ी बन सकती है, ठीक है। सी ओ फाइव की अगर मैं बात करूंगा तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये भी वैरायटी है इसी की। सी ओ फाइव जो है सबसे ज़्यादा मैक्सिमम पपेन जो निकलती है वो सी ओ फाइव निकलता है। और ये जान के आपको हैरानी नहीं होनी चाहिए, ये सबसे ज़्यादा मतलब कितना सर, मतलब अगर नॉर्मल ढाई सौ से साढ़े तीन सौ किलो के आसपास लिखा होगा इसमें, ढाई सौ से साढ़े तीन सौ किलो के आसपास अगर पपेन निकल रही है बेटा, ठीक है, तो इस सी ओ फाइव में कितनी निकलती है, तो इसमें निकलती है बेटा पंद्रह सौ से सोलह सौ किलो, इतना फर्क है। ये डाटा मैंने वैसे ग्लास्टर्स हॉर्टिकल्चर से उठाया है, मतलब पूरा डाटा नहीं उठाया है, कुछ डाटा मैंने इसेंस ऑफ हॉर्टिकल्चर से लिया है, हैंडबुक ऑफ हॉर्टिकल्चर से लिया है, और ये वाला जो पर्टिकुलर पंद्रह सौ सोलह सौ बता रहा हूँ ये ग्लास्टर्स हॉर्टिकल्चर का, ठीक है, don't worry, आप रीचेक भी कर सकते हो। तो पंद्रह सौ से सोलह सौ किलो प्रति हेक्टेयर के आसपास जो है पपेन यील्ड होती है सी ओ फाइव में। तो मैक्सिमम पपेन की बात करेंगे तो इसी से हमारी यील्ड निकलती है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एक और भी आता है, वो क्या आता है कि पपेन के यूज कहाँ कहाँ होते हैं। देखो पूरा आइडिया आपका हो गया, आप बढ़िया इसका आंसर भी लिख सकते हो, कभी पीसीएस सिविल में आ जाता है तो आंसर अच्छा लिख सकते हो आप, ठीक। अब जब पपेन का यूज क्या क्या हो सकते हैं, तो पपेन के यूज का पहला प्रयोग क्या होता है, मीट की टेंडरिंग में प्रयोग होता है, लेदर इंडस्ट्री में प्रयोग, प्रयोग होता है, बियर को क्लेरिफाई करने में प्रयोग होता है, तो बहुत से इसके काम होते हैं, ठीक है। जैसे मीट होती है उसको टेंडर करने में काफ़ी ज़्यादा इसका प्रयोग होता है, ठीक है, जिससे कि साफ सफाई अच्छी हो सके, ठीक है, एकदम क्लियर क्वालिटी की मीट प्राप्त हो, ठीक है। नवरात्रि चल रहे हैं, ठीक है, माफ़ करना, लेकिन हाँ ठीक है, पता नहीं भाई चीज़ें बता देंगे। दूसरा पॉइंट क्या होता है, ये बियर। तो बियर आप लोग नहीं जानते हो, अच्छे बच्चे हो, ठीक है, नहीं जानते हो, अगर जानते हो जरा मुझे बताना कि बियर बनती किससे है, ये मुझे कमेंट में बताना। अच्छा, इससे ये भी चेक हो जाएगा कि कौन बच्चे ऐसे हैं जो दस इस पंद्रह मिनट के video को पूरा देखे हैं, ये भी आइडेंटिफाई हो जाएगा। बियर किससे बनती है ये जरा मुझे बताइएगा, हॉर्टिकल्चर का क्वेश्चन आपके लिए।
तो बियर को क्लेरिफाई करने के लिए, ठीक है, मीट की टेंडरिंग के लिए, इनके अलावा अगर बात करेंगे तो अन्य चीज़ें हैं जैसे कि आपके लेदर इंडस्ट्रीज में चिंगम बनाने में, च्युइंगम बनाने में, नेचुरल सिल्क बनाने में, टूना जो फिश होती है उसके कॉड लीवर, उसके कॉड लीवर ऑयल से ऑयल निकालने में, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि कॉन्ट्रासेप्टिव टैबलेट्स, ठीक है, जो गर्भ निरोधक गोलियां होती हैं उनको बनाने में किसका प्रयोग होता है, इस पपेन का प्रयोग होता है। तो ये पूरी यहाँ पर स्लाइड लिखी हुई है, मैं पढ़ देता हूँ। Meat tendering, manufacturing, leather, clarifying beer, treatment, ulcer, textile and garment cleaning, pre shrinking of wools, manufacturing of chewing gum, chewing gum, degumming natural silk, rayon, dental and face cream, extracting of oil from the tuna fish uh, के लीवर से, preparing digestive medicine, pharmaceutical industries, इसके अलावा पेपर में या सीवेज डिस्पोजल में, इन सब का, इन सब कामों में पपेन का बहुत अधिक महत्व है, ठीक। तो ये पूरा फ्लाइट यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपको चीज़ें क्लियर रहें। आगे बढ़ते हैं, तो ये भी आपका यहाँ से पॉइंट हो गया, ठीक है, इनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखो पपेन के टेस्ट की यूनिट, ठीक है, थोड़ा जेआरएफ वाला भी इसको ध्यान रखेंगे, इसको आप अंडरलाइन करके लिख लेना। पपेन, पपेन जो आप टेस्ट करते हो इसकी दो यूनिट होती है, एक एफसीसी एक यूएसपी, ठीक है। एफसीसी क्या होता है, फूड केमिकल कोडेक्स, ठीक है, क्या होता है बच्चा, फूड केमिकल कोडेक्स। और यूएसपी क्या होता है, United States of pharma pharmacopoeia, ठीक है, सॉरी फार्माकोफिला, ठीक है। तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ फार्माकोफिला जो है ये और एफसीसी फूड केमिकल कोडेक्स, ये दो इसकी यूनिट होती है। तो आपसे पूछ सकते हैं एफसीपी और यूएसपी किसके मेजरिंग की यूनिट होती है, तो पपेन के मेजरिंग की यूनिट होती है। Latex collected every time from immature fruit is dried. हाँ, जो आपने लेटेक्स प्राप्त किया है उसको आप आर्टिफिशियल तरीके से कितने टेम्परेचर पर सुखाओगे, तो 50 से 55 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर हम लोग क्या करते हैं, उसे सुखाते हैं। और इसके अंदर जो एक नेचुरल एंजाइम पाया जाता है वो कौन सा होता है, पेप्सिन। तो पेप्सिन एंजाइम जो होता है वो किसके अंदर पाया जाता है, पपेन के अंदर पाया जाता है, ठीक। तो ये बेसिक जानकारी होगी, पूरी ओवरऑल क्लियर मैंने बता दिया है किसमें प्रयोग होता है, कितना निकलता है और साथ ही साथ किस किस में इसके फायदे हो सकते हैं, ठीक। बहत्तर परसेंट के आसपास इसमें प्रोटीन होती है। तो ये पपेन की पूरी जानकारी रही, आपको अगर अच्छी लगी हो जरूर मुझे बताएं कमेंट के अंदर, ठीक है। और साथ ही साथ मैं अगर कुछ और चीज़ें भी होंगी वही आपसे शेयर करता रहूंगा। और जो बच्चे बहुत डिटेल में तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ibpsafo के बैचेस चल रहे हैं, upsssc ag ta के बैच चल रहे हैं, और मेरा बैच डिटेल में हॉर्टिकल्चर 3.0 ऑलरेडी चल रहा है, तो इससे इनरोल कर सकते हैं। इनरोल करने के लिए आपको एक कूपन कोड जाना, किसी भी बैच के अंदर इनरोल करते हैं कूपन कोड डालना है वाई छः सौ बारह ए, आपको इनरोलमेंट मिल जाएगा। और अगर डेली फ्री कुछ लगानी है डिस्क्रिप्शन से ऐप को डाउनलोड कर लेना है, आपको फ्री क्विज का लाभ वहां पर प्राप्त हो जाएगा। ऐसे छोटे छोटे वीडियो आपको कैसे लगते हैं जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में मैं आप सबका इंतजार करूंगा। जय हिंद, जय Bharat, Radhe Radhe, thanks to all, love you all. आप सबसे बातचीत करके आप सब तक जानकारी पहुंचा के बहुत अच्छा लगता है और मैं बहुत भाग्यशाली हूं कि आप सब मेरे से बहुत धैर्यवान तरीके से पढ़ते हो। लव यू ऑल, जय हिंद।